नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। और हमारे पास दोस्तों पेपर आ चुका है 28 तारीख और फर्स्ट शिफ्ट का पेपर जीके का दोस्तों मैं आपको सोल्व करवा रहा हूं कि क्या आंसर की है वो आपके सामने होगी। किसी बच्चे ने पेपर भेजा और आपके सामने ये पेपर है और हम देखेंगे जीके के अंदर किस प्रकार का पैटर्न रहा। वैसे तो मैंने देख लिया है, फिर भी आप खुद एनालिसिस करेंगे एक एक प्रश्न को देखकर कि पेपर का स्तर कैसे रहा, कल के मुकाबले कैसा था। तो शुरू करते हैं, लाइक कर दें, शेयर कर दें, जिससे सभी तक दोस्तों ये पहुंच पाए। और चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, क्योंकि शाम को हम बात करेंगे कट ऑफ को लेकर। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने दो कह रहा है कि जैसलमेर की स्थापना हुई थी। हम फटाफट करेंगे, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। जैसलमेर की स्थापना कब हुई थी? इसका आंसर दोस्तों बारहवीं शताब्दी होगा। क्या होगा? डी ऑप्शन आप सही करेंगे, बारहवीं शताब्दी होगा। ठीक है, दूसरे प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। बड़ा ही यानी पहला प्रश्न भी इजी था और दूसरा प्रश्न भी दोस्तों इजी है कि मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊंट लाने का श्रेय किसे जाता है। आपको एक बात बता देता हूं कि थ्योरी की क्लास जो मेरे राजस्थान जीके की है, हूबहू वहीं से प्रश्न ये ये क्वेश्चंस मैं डिस्कस कर चुका हूं। तो सर्वप्रथम ऊंट लाने का श्रेय किसको दिया जाता है दोस्तों? पाबूजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। अगला जो प्रश्न है कह रहा है कि भील जनजाति में पेय पदार्थ, भील जे जनजाति पेय पदार्थ हेतु किस वृक्ष का प्रयोग किया जाता है? किस वृक्ष का प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर दोस्तों महुआ होगा, महुआ का पेड़। ठीक है, अगला प्रश्न हम आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि संगत रासों के लेखक कौन है? कौन अभी संगत रासों के लेखक हैं? गिरिधर ओशिया। बी ऑप्शन किसी बच्चे ने टिक किया है जिसका पेपर है उसका गिरिधर ओशिया बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला जो प्रश्न है कह रहा है कि 2021 में थॉमस कप ट्रॉफी की करंट का प्रश्न 2000, देखो नॉर्मल से करंट के जो क्वेश्चन ऊपर के ऊपरी स्तर के प्रश्न पूछे गए दोस्तों, ऊपरी स्तर के ही पूछे गए हैं। कह रहा है कि 2021 में थॉमस कप ट्रॉफी के विजेता कौन है? तो इसका राइट आंसर इंडोनेशिया। क्या होगा? इंडोनेशिया। अगला जो प्रश्न है, माउंट पोपा ज्वालामुखी स्थित है। माउंट पोपा ज्वालामुखी स्थित है कहां पर है? म्यांमार में। डी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, म्यांमार में स्थित है। ठीक है, एक इसी के साथ सातवां प्रश्न हम डिस्कस करने जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा प्रश्न। अब देखिए सुमेलित करना, ये क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए। ठीक है, कह रहा कि चरणदासी, चरणदासी कहाँ का है दोस्तों? चरणदासी अगर आप देखेंगे तो दोस्तों ये दिल्ली का है। चरणदासी कहाँ का है? दिल्ली का। यानी पहले में ऑप्शन नंबर तीन आएगा। तो पहले का ऑप्शन नंबर अगर तीन देखेंगे तो डी में भी नहीं है, सी में नहीं है, ए में भी नहीं है, ए का तीन नंबर होगा। तो पहला ऑप्शन दोस्तों सही हो जाएगा। गुदड़ शब्द कहाँ का है? गुदड़ की बात करेंगे आप तो भीलवाड़ा के अंदर है गुदड़, यानी सी का आप देखेंगे फोर नंबर। तो आप यानी एक ऑप्शन अगर आपको पता होता कि चरणदासी का, तो वहां से उत्तर दोस्तों आप निकाल सकते थे। तो पहला ऑप्शन इसका सही होगा। ठीक है, ए ऑप्शन दोस्तों इस पे आप टिक कर सकते हैं। अगला जो प्रश्न मैं डिस्कस करने जा रहा हूं, अगला है जल संरक्षण के लिए वर्ष 2021 का water steward of the year पुरस्कार किसे दिया गया था? करंट का प्रश्न है, इसका ऑप्शन होगा अभिता अजिताभ शर्मा, ठीक है, अजिताभ शर्मा होगा इसका आंसर। बिल्कुल सटीक आंसर की आपके सामने मैं डिस्कस कर रहा हूं। अगला है, शाहपुरा का फूलडोल मेला किस महीने में आयोजित किया जाता है? शाहपुरा का फूलडोल मेला चैत्र के महीने में दोस्तों आयोजित होता है। अगला है, भटनेर किला जो कि हनुमानगढ़ के अंदर है, कहाँ पर है? हनुमानगढ़ के अंदर है, हनुमानगढ़ में है, कहाँ पर है? भटनेर किला किसने बनवाया था? वैसे भटनेर आप दोस्तों याद रख सकते हैं, और इसका राइट आंसर भूपत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, भूपत सिंह, ठीक है। अगला जो प्रश्न है, स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत शहरों की रैंकिंग में उदयपुर, उदयपुर कौन सी रैंक में मिली है? यानी करंट का प्रश्न है, आ, किसी बच्चे ने टिक सी कर रखा है तो बिल्कुल सही है, पांचवी रैंक दोस्तों मिली है, ठीक है, पांचवी रैंक, सी ऑप्शन सही करेंगे। अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक भूकंप की पेटी, भूकंप की पेटी किसे कहा जाता है? सी ऑप्शन इस बच्चे ने गलत कर रखा है, डी इसका राइट आंसर होगा प्री प्रशांत मेखला। क्या होगा? प्री प्रशांत मेखला, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मत्स्य संघ को वृत्त राजस्थान का हिस्सा बनाने के लिए गठित की गई समिति कौन सी समिति थी? इस बच्चे ने सी भी गलत कर रखा है, इसका बी होगा डॉक्टर शंकर देव, शंकर राव देव समिति होगा। क्या होगा? बी ऑप्शन दोस्तों आप टिक करें, डॉक्टर शंकर राव देव समिति। अगला प्रश्न हम डिस्कस करने जा रहे हैं, अगला प्रश्न है बहुत अच्छा प्रश्न, मतलब पेपर का स्तर बड़ा ही मीडियम स्तर का पेपर रहा आज कल के मुकाबले। अगर आज का प्रश्न आप देख रहे हैं बड़े इजी से प्रश्न आए। राजस्थान की निम्न पर्वत चोटियों को ऊंचाई के बढ़ते क्रम में आपको लिखना है। अगर उन बढ़ते क्रम में अगर आप सेट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि भी अगर तारागढ़ देखेंगे तो तारागढ़ की कितनी दोस्तों, तारागढ़ की आप देखेंगे तो 870 है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद कुंभलगढ़ की अगर आप देखें, कुंभलगढ़ की दूरी 1224 है, तो यानी बढ़ते क्रम में तो सबसे पहले तारागढ़ फिर कुंभलगढ़, तो तारागढ़ कुंभलगढ़। उसके बाद में अगर हम देखें अचलगढ़, अगर आप देखें अचलगढ़ की जो है वो है 1380, अचलगढ़ आएगा, यानी तारागढ़ आएगा फिर कुंभलगढ़ आएगा फिर अचलगढ़। तो आप देख सकते हैं तारागढ़ कुंभलगढ़ अचलगढ़, यानी सी ऑप्शन दोस्तों आप टिक करेंगे, यहाँ पे सी ऑप्शन दोस्तों टिक करेंगे, ठीक है, C option, sorry C option हो जाएगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान सौर पार्क विकास कंपनी लिमिटेड निम्न में से कौन सा सौर पार्क परियोजना विकसित कर रहा है? इस बच्चे ने ए ऑप्शन टिक किया जो कि गलत है, इसका आंसर होगा B Bhadla phase second, Bhadla phase second होगा, ठीक है। अगला प्रश्न अगर देखेंगे यहाँ पर कि निम्न में से किस प्रकार के वन भारत में सर्वाधिक प्रतिष्ठित क्षेत्र है? भारत में पूछा, भारत का, इंडिया का क्वेश्चन है, तो क्या होगा इसका डी ऑप्शन दोस्तों, उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन सर्वाधिक आपको देखने को मिलते हैं। डी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे, ठीक है।
अगला बहुत ही इजी प्रश्न, राजस्थान का बहुत बार रिपीटेड, राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है किराड़ू यानी बाड़मेर, बिल्कुल राइट आंसर डी ऑप्शन। अगला है, राजस्थान में किसी महिला द्वारा दांतों के बीच, दांतों के बीच सोने की कील जड़वाना, हमने देखा ना क्या कहते हैं, इसका भी बिल्कुल बी ऑप्शन चूप कहते हैं, चूप, ठीक, चूप कहते हैं, बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे। अगला है, ए, किस सूफी संत को सुल्तान ए तारिकीन की उपाधि दी गई? सुल्तान ए तारिकीन की उपाधि किसे दी गई? शेख हमदुद्दीन, शेख हमदुद्दीन नागौरी को दोस्तों दी गई थी। बी ऑप्शन दोस्तों आप सही करेंगे इसमें। अगला प्रश्न है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वैज्ञानिक वर्गीकरण किसने किया? जब मैंने चित्रकला का टॉपिक करवाया था सबसे पहले इसके बारे में डिस्कस किया था। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर, आनंद कुमार स्वामी इसका उत्तर होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखें इसके अंदर 21 नंबर अगर हम देखें तो निम्न में से किन नदियों के डेल्टाई भागों में मैंग्रोव वन पाए जाते हैं? मैंग्रोव वन गंगा भी है, गोदावरी भी है, कृष्णा, तीनों है, यानी बी ऑप्शन दोस्तों ठीक करेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही उत्तर इसके सही है, तो बी ऑप्शन आप सही करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जनजाति भारत के बंगाल की खाड़ी के द्वीपों में रहती है? कौन सी जनजाति, कौन सी भैया? डी ऑप्शन यानी जरावा, जारवा या जरावा भी इसे बोला जाता है। डी ऑप्शन दोस्तों आप यहाँ पर सही करेंगे। अगला प्रश्न है कि कौन सा हिमनद नुब्रा घाटी में अवस्थित है? कौन सा भैया? सियाचिन। कौन सा होगा? सियाचिन, ठीक है। जल्दी जल्दी ज़्यादा समय नहीं लेते हुए आपका अगला प्रश्न है, भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वर्तमान अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर क्या होगा? वर्तमान अध्यक्ष सुभाष चंद्र खूंटिया। ए ऑप्शन बिल्कुल इस बच्चे ने सही कर रखा है, सुभाष चंद्र खूंटिया। अगला क्वेश्चन अगर आप देखें, वंडूर, ये अच्छा प्रश्न है, वंडूर राष्ट्रीय उद्यान, महात्मा गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? इसका ऑप्शन भी ए सही है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। अगला प्रश्न, अगला है यहाँ पर आपका 2020-21 में राजस्थान के कुल सकल राज्य मूल्य वर्धन में प्रचलित कीमतों पर उद्योग क्षेत्र का कुल योगदान है। इसका ए ऑप्शन गलत होगा, सी ऑप्शन होगा, 24.8% होगा, ठीक है। अगला है, उदयपुर में आयोजित अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद के सातवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। डी ऑप्शन दोस्तों सही करेंगे, इसका महात्मा गांधी गलत है, डी ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू होगा। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होने के समय राजस्थान, बड़ा इजी सा प्रश्न है, सबको आता है, छह कितनी छावनियां थी? छह छावनियां थी। और इसके बाद अगला प्रश्न 29 नंबर क्वेश्चन कहां पर है? ये रहा। अगला है वीर भारत सभा, ठीक है, वीर भारत सभा क्या होगा इसका आंसर? जल्दी बताइए।
अच्छा प्रश्न है, वीर भारत सभा की स्थापना किसने की? केसरी सिंह बारहठ ने। केसरी सिंह, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, केसरी सिंह बारहठ। अगला है, राजस्थान इको टूरिज्म नीति जारी की गई, कब की गई थी? जुलाई 2021। कब की गई थी? जुलाई 2021, ठीक है, तो जुलाई 2021 करेंगे, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला है कह रहे निम्न में से कौन सा अनुसंधान संस्थान सम्मिलित नहीं है? केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर बिल्कुल सही है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर बिल्कुल सही है, सी राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान केंद्र ये तिजारा ये नहीं, यहाँ पर अलवर होगा, और उसके बाद में राष्ट्रीय शुष्क क्षेत्र आधुनिक अनुसंधान केंद्र बिछवाल ये बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन दोस्तों आप सही करें, क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन नहीं पूछा इसने, तो सी ऑप्शन दोस्तों आपका सही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, ये सबको आता है, मोसर किसे कहते हैं? मृत्यु भोज, ठीक है, तो सी ऑप्शन दोस्तों आप सही करिए, मृत्यु भोज के उपरांत होता है ये। ये क्वेश्चन नंबर कितना हो गया? थर्टी टू नंबर क्वेश्चन हो गया। अगला है, गवरी एक लोकनाट्य है जो आधारित किस पे बताओ भैया? गवरी है वो एक लोकनाट्य है, बताओ। एक अच्छा प्रश्न, इसके बारे में हम डिस्कस दोस्तों कर चुके हैं, नृत्यों के बारे में बहुत अच्छे से। कौन इसका राइट आंसर बताइए फटाफट, क्या होगा, किस पे आधारित है? शिव भस्मासुर की कथा पर आधारित है, बिल्कुल सही आंसर बी ऑप्शन इस बच्चे ने सही कर रखा है। अगला है, सहेलियों की पहाड़ी के निर्माण करता थे, कौन थे सहेलियों के पहाड़ी के निर्माण करता? इसका उत्तर संग्राम सिंह हो जाएगा, संग्राम सिंह यानी सेकंड, संग्राम सिंह सेकंड हो जाएगा। अगला है, सलीम सागर व सूरजकुंड जल तड़ाग अवस्थित कहां पर है? बाला किला अलवर में, बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, 1907 में स्थापित जैन वर्धमान विद्यालय के संस्थापक है अर्जुन लाल सेठिया, अर्जुन लाल सेठिया, बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। अगला जो क्वेश्चन है, भारत में कुल कच्चे तेल, भारत में कुल कच्चे तेल क्रूड ऑयल के उत्पादन राजस्थान का योगदान लगभग कितना है? डी ऑप्शन 22 से 23, 22 से 23 हो जाएगा। और अगला है, इस बच्चे के काफ़ी ज़्यादा सही है, कौन सा स्टील कारखाना भारत की स्वतंत्रता से पहले स्थापित किया गया था? जमशेदपुर, बिल्कुल सही आंसर है, ए ऑप्शन सही होगा। अगला है, मणि कौल की फिल्म दुविधा किसकी कृति पर आधारित है? बताइए। विजयदान देथा, बी ऑप्शन इसका भी राइट आंसर होगा। और यहाँ पर अगला जो प्रश्न है, वाटरशेड जल ग्रहण का, वाटरशेड जल ग्रहण क्षेत्र नीरांचल परियोजना के अंतर्गत आता है, जल्दी बताइए वाटरशेड का क्या आंसर होगा, कौन बताएगा इसका आंसर? आप सभी के लिए है ये वाटरशेड, राजस्थान के किस जिले में वाटरशेड जल ग्रहण क्षेत्र वो किसके अंतर्गत आता है, बताइए।
इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। इस बच्चे ने जोधपुर कर रखा है, तो एक मिनट में थोड़ा सोच लेता हूँ क्या इसका जोधपुर हो सकता है क्या। वाटरशेड जल ग्रहण, वाटरशेड जल ग्रहण, चलो इसका आंसर मुझे थोड़ा इसमें याद नहीं आ रहा है इसका आंसर क्या होगा, तो चलो मैं कमेंट में दूंगा और आप भी इसका आंसर ज़रूर बताएं। ये अगला हम डिस्कस करते हैं थे अगला, तो फिर ये तो रीजनिंग आ गई, फिर रीजनिंग आ गई। चलो तो ये तो जीके के प्रश्न हो गए हैं, लगभग मैंने आपके सामने डिस्कस कर लिया, एक प्रश्न बच गया है। अगर हम देखें इसके अंदर ये रीजनिंग कुछ ठीक ठाक है, लेकिन मैथ का कुछ पार्ट देख लेते हैं। मैथ में क्या आया है आज, क्या कुछ कल के मुकाबले। बिल्कुल मैथ के अंदर ये देखिए भैया, यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री घुसा दी इस बच्चे ने। एग्जाम ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन आया है जो कि अपने सिलेबस में नहीं था। बावन नंबर क्वेश्चन भी अपने सिलेबस में नहीं है दोस्तों। मिनिमम मैक्सिमम ये ट्वेल्थ लेवल का है, ये भी अच्छा तीन संख्याओं का, ये बिल्कुल एलसीएम एचसीएफ का बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, ये आपका हो गया है। यहाँ पर ये भी थोड़ी दिक्कत, चौपन नंबर क्वेश्चन में भी आपको दिक्कत आई होगी मेरे को, मेरे हिसाब से। उसके बाद में आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन धनराशि वाला, ये मैंने करवा रखा है बहुत अच्छे से, और ये आपके सामने भी हूबहू शायद ये प्रश्न मैंने करवाया भी है वीडियो के अंदर, वो आ चुका है। और रेलगाड़ी का मैंने करवाया था आपको एक प्रश्न पक्का, इसे कल के कल वाले पेपर में नहीं था रेलगाड़ी का, लेकिन आज वाले के अंदर रेलगाड़ी का प्रश्न आया देखो आपके सामने। इसका मतलब अगला पेपर जो होने वाला है उसमें भी आने की संभावना है। और ये प्रश्न भी ईजी अपने को करने वाला था। और उसके बाद में अगर देखें ये प्रश्न भी बड़ा ईजी था, ये भी मैंने करवाया था, ये भी आ चुका है इसमें। उसके बाद में ये प्रश्न हमारे सिलेबस से बाहर है, ये भी बाहर है सिलेबस से। और आप देखें ये भी सिलेबस से बाहर है दोस्तों। कहीं ना कहीं मैथ का बहुत कुछ चेंज हुआ है इस बार, सिलेबस पर्टिकुलर डिवाइड नहीं था। तो ये आपके सामने मैंने जीके और मैथ के बारे में तो डिस्कस बहुत अच्छे से कर लिया है। और किसी प्रश्न में अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, फिर उसका राइट आंसर हम डिस्कस करेंगे। अप्रोक्स 99% दोस्तों जो आंसर मैंने बताए वो बिल्कुल सही आंसर है। तो लाइक कर दें वीडियो को, शेयर मार दें, सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एक और पेपर होने वाला है उसके आंसर की भी हम जल्द डिस्कस करेंगे। चलिए मिलते हैं इसी उम्मीद के साथ, शाम को मिलना ना भूलिए, कट ऑफ के ऊपर हम बात करने वाले हैं। जय हिंद, जय भारत।